नमस्कार, Saroj Indian recipe में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सरोज चौधरी। आज हम बेसन की बर्फ़ी बना के तैयार करेंगे। बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छी बर्फ़ी बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे, गैस ऑन कर देंगे। आधा कप घी डालेंगे। घी गर्म हो चुका है। 1 कप बेसन डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। बेसन को सेक कर तैयार करेंगे। ये मैंने बेसन को 15 मिनट सेक लिया है। बेसन अच्छे से सेक कर तैयार हो गया। गैस बंद कर देंगे। बर्फ़ी के लिए चाशनी बना लेते हैं। गैस पे एक पैन रखेंगे, गैस ऑन कर देंगे। 1 कप चीनी डालेंगे। आधे कप से थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे। लगातार चम्मच से हिलाते रहेंगे। बर्फ़ी बनाने के लिए हमें एक तार की चाशनी बनानी है। चेक करेंगे, एक तार बनने लगा है। चाशनी बनकर तैयार है। गैस बंद कर देंगे। बेसन में चाशनी को डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इलायची पाउडर डालेंगे। मिक्स कर देंगे। थोड़ा ठंडा होने देंगे। जैसे डो ठंडा होगा अपने आप बर्फ़ी जमने के लिए सेट हो जाएगा। एक प्लेट को घी से चिकना कर लेंगे। डो ठंडा हो चुका है, प्लेट में निकाल लेंगे।
आप जितनी मोटी बर्फ़ी बनाना चाहते हैं उतना डो फैला दें।
थोड़े ड्राई फ्रूट डालेंगे। अच्छे से दबा देंगे। बर्फ़ी को जमने के लिए 1-2 घंटे के लिए रख देंगे।
ये मैंने 2 घंटे रख के लिया है। बर्फ़ी अच्छे से सेट हो गई। अब इसे चाकू से काट लेंगे। आप अपने पसंद से किसी भी प्रकार बर्फ़ी को काट सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी बर्फ़ी जमकर तैयार हुई है।
एक प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए कितनी अच्छी दानेदार बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। बहुत ही अच्छी बर्फ़ी है। तो लीजिए, बेसन की बर्फ़ी बनकर तैयार है। बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। आप भी इसी प्रकार बहुत अच्छी बर्फ़ी बना सकते हैं। आप भी बर्फ़ी बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट कीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और मेरी बहुत सी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।